दोस्तों, एक पैसा भी खर्च नहीं होने दूंगा तुम्हारा। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना, अब आपका पैसा जाएगा आपकी ही जेब में। तो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% Selection में। कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों इस चैनल के माध्यम से polytechnic entrance exam 2022 की ज़बरदस्त तैयारी कराई जा रही है। दोस्तों वे क्वेश्चंस को डिज़ाइन किया जाता है इन वीडियो के माध्यम से जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कहीं ना कहीं पूछे गए हैं। क्योंकि दोस्तों मैंने भी एंट्रेंस एग्जाम clear किया है और मैं हर ऐसे क्वेश्चंस को जानता हूँ जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों 8-10 मिनट की वीडियो होगी, इन 8-10 मिनट में 5 से 6 क्वेश्चंस आप अपने पास ले जाओगे, यानी उनको ज़बरदस्त तरीके से अच्छे तरीके से आपसे करने आ जाएंगे वो, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए हेल्पफुल वीडियो यानी इसी तरह की वीडियो बार-बार लेकर लेकर आता रहूँगा। और आप मुझे ये बताएंगे कि आपकी लाइव क्लास स्टार्ट कर दी जाए या नहीं। मुझे आप कमेंट करके बताएंगे कि आपकी लाइव क्लास स्टार्ट कर दी जाए या नहीं एंट्रेंस एग्जाम तक। किसी भी हाल में आपका एंट्रेंस एग्जाम clear करा कर रहूँगा, ये मेरी गारंटी है अगर आप मुझे फॉलो करते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा बात नहीं करते हुए फटाफट अंदाज में क्वेश्चंस की ओर चलते हैं और आइए देखते हैं किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व, सॉल्व किया जाता है। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर गया। अब यदि x is equal to a cos cube theta तथा y is equal to a sine cube theta, तो x की power two by three plus के y की पावर टू बाई थ्री का मान क्या होगा? किस तरह से क्वेश्चन सॉल्व करना है आइए समझते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर हमें क्या काम करना है, x की पावर टू बाई थ्री यानी x की पावर टू बाई थ्री हमने ये लिख लिया, ठीक है, प्लस के y की power two by three, clear, is equal to, अब x का मान क्या है सर, x का मान a cos cube है, a cos cube theta है, तो यहाँ पर a cos cube theta की पावर क्या हो जाएगी, टू बाई थ्री हो जाएगी, क्लियर, प्लस ये लगा दिया हमने बीच में, ठीक है। उसके बाद में y का मान क्या है सर, y का मान यहाँ पर a sine cube theta है, तो यहाँ पर हमने a sine cube theta की पावर क्या कर दी, टू बाई थ्री कर दिया, ठीक है, is equal to, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों a की पावर टू बाई थ्री हो जाएगा या नहीं हो जाएगा सर, a की पावर टू बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही हम कोस क्यूब थीटा की पावर टू बाई थ्री करेंगे तो इस क्यूब से ये वाला क्यूब कैंसिल, यानी कॉस स्क्वायर थीटा बचेगा, तो हमने यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा लिख दिया, क्लियर। ये वाला प्लस ये आ गया प्लस, ठीक है।
उसके बाद में ए की पावर टू बाई थ्री हो जाएगा, तो ए की पावर टू बाई थ्री हमने यहाँ पर लिख दिया। इसी प्रकार दोस्तों साइन क्यूब थीटा, यानी इस वाले क्यूब से ये वाला कैंसिल हो जाएगा, इंटू में हो, जब स्क्वायर में होता है और उसके ऊपर घात होती है तो वो आपस में गुणा हो जाती है उनकी। तो जब हम इसकी मल्टीप्लाई, इस तीन की मल्टीप्लाई टू बाई थ्री से करेंगे तो इससे हमारा ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ये बात आपको एकदम एग्जैक्ट तरीके से समझ आ गई होगी, मुझे पूरी उम्मीद है। बचा क्या हमारा, केवल साइन स्क्वायर थीटा बचा, तो हमने यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा लिख दिया, क्लियर। उसके बाद में ए की पावर टू बाई थ्री यहाँ पर भी है, ए की पावर टू बाई थ्री यहाँ पर भी है, तो ए की पावर टू बाई थ्री हमने यहाँ पर लिख दिया, क्लियर। अब अंदर हमारा क्या बचा, ब्रैकेट के अंदर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस के साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। क्या आप जानते नहीं कि cos square theta plus sine square theta is equal to one होता है? जब हम ए की पावर टू बाई थ्री की मल्टीप्लाई इस वन से करेंगे, चूंकि इसका मान क्या है, इसका मान वन है, इसका मान क्या है, इसका मान वन है, तो ए की पावर टू बाई थ्री इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। कौन से ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो यहाँ पर हमारा option number C is the correct answer हो जाएगा। I hope दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपके समझ आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं कि किस तरह से ये वाले क्वेश्चंस को भी सॉल्व करना है। देखिए दोस्त, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस तो है, लेकिन इजी क्वेश्चन है। एक दफ़े करोगे तो डेफिनेटली आप अपने एग्जाम में इसको सॉल्व कर जाएंगे अगर आएगा तो, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें हमसे कहा गया है कि यदि two sine theta is equal to two minus cos theta, तो साइन थीटा का मान क्या होगा। थोड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन है, इसको स्क्रीन पर सॉल्व करने का प्रयास करता हूँ। जब हम इस कॉस थीटा को उठाकर इधर लेकर आएंगे और इस टू साइन थीटा को टू के इधर लेकर जाएंगे राइट साइड में, तो ये वाला माइनस का लेफ्ट साइड आकर के प्लस का हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, कॉस थीटा लिख दिया, क्लियर। तो बिल्कुल ठीक है जी। जब हम टू साइन थीटा को इस टू के पास लेकर जाएंगे तो is equal to क्या हो जाएगा हमारा, two minus two sine theta हमारा यहाँ पर हो जाएगा, क्लियर सर, बिल्कुल क्लियर है। उसके बाद में हम क्या काम करेंगे, यहाँ से हम टू को कॉमन लेंगे, यहाँ से हम टू को कॉमन लेंगे, तो आइए लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा यहाँ पर cos theta is equal to two हमने यहाँ पर कॉमन ले लिया, वन माइनस साइन थीटा हमारा यहाँ पर हो गया, क्लियर। अब हम यहाँ पर क्या काम करते हैं, दोनों ओर वर्ग करने पर जब हम बोथ साइड स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर हमारा कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। Cos square theta is equal to, तो टू का स्क्वायर तो फोर हो जाएगा ना, तो four one minus sine theta, one minus one minus sine theta का होल स्क्वायर। यहाँ तक भी क्लियर हो जाना चाहिए एकदम, ठीक है। तो कॉस स्क्वायर थीटा हमारा ये रहा is equal to four ये रहा, ए माइनस बी के होल स्क्वायर से इसको खोल देंगे तो वन का स्क्वायर तो हमारा वन आ जाएगा, ठीक है, plus sine square theta माइनस टू ए बी यानी टू साइन थीटा हमारा यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर, बिल्कुल ठीक है जी। अब इस फोर की मल्टीप्लाई इस पूरे में पोर्शन में कर देंगे, तो आइए करते हैं। तो यहाँ पर हमारा cos square theta is equal to four plus four plus four sine theta minus के फोर टू द एट यानी एट साइन थीटा हमारा यहाँ पर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद में हमें क्या काम करना है, आठ साइन थीटा को उठा करके जैसे ही हम इसके पास लेकर आएंगे कॉस स्क्वायर थीटा के, तो हमारा क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस के आठ साइन थीटा, आठ साइन थीटा, ठीक है, माइनस के फोर साइन थीटा, माइनस के फोर साइन थीटा, भाई इस वाले फोर साइन थीटा को लेफ्ट साइड लेकर आएंगे तो माइनस का हो जाएगा नहीं, और इस फोर को भी लेफ्ट साइड लेकर आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस के four is equal to zero. Clear. उसके बाद में अगर हम यहाँ पर देखें तो आठ साइन थीटा ये रहा और माइनस चार साइन थीटा ये रहा, माइनस करेंगे क्या आ जाएगा, कॉस स्क्वायर थीटा ऐसा ही प्लस के आठ साइन थीटा माइनस के फोर साइन थीटा, तो फोर साइन थीटा बचेगा हमारा, minus four is equal to zero. Clear. अरे हम ठीक कर रहे हैं या नहीं? मैंने आपसे क्या कहा, ये फोर ए सी रहा हमारा, A square plus B square, ठीक है, माइनस के टू साइन थीटा यानी टू साइन थीटा बिल्कुल ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा ये रहा four plus four plus, uh, four sine theta, ठीक है, उसके बाद में आठ साइन थीटा बिल्कुल ठीक, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस के आठ साइन थीटा, ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस के आठ साइन थीटा माइनस के four sine theta minus four is equal to zero, बिल्कुल एग्जैक्ट चल रहा है, ठीक है। अगर हम यहाँ पर देखें तो कॉस स्क्वायर थीटा ये रहा और आठ, इसको हम पहले माइनस करके लिखते हैं, ठीक है, तो आइए लिखते हैं इसको, cos square theta plus four sine theta minus four is equal to zero. तो यहाँ पर हमारा, अ, ये आ जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा माइनस के फोर, सॉरी प्लस के four sine theta minus four is equal to zero. अरे कुछ गड़बड़ लग रहा है क्या यहाँ पर, कुछ आगे पीछे मिस्टेक हुई है क्या भाई, कुछ आगे पीछे मिस्टेक लग रही है भाई मुझे। मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपसे कहा कॉस स्क्वायर थीटा ये रहा हमारा, दोनों और वर्ग करा था ना हमने, दोनों और वर्ग हमने जब करा तो cos square theta is equal to four ये रहा one minus sine, one minus sine theta का होल स्क्वायर हमारा हो जाएगा। ठीक है, दोनों और हमने क्या कर दिया, वर्ग कर दिया। उसके बाद में हम इसको किस तरह से सॉल्यूशन करेंगे। हाँ, यहाँ पर एक मिस्टेक हुई थी भाई, इस कॉस स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं one minus sine square theta, one minus sine square theta is equal to four one minus sorry one plus sine square theta, यानी ए प्लस बी के फॉर्मूले से, ए माइनस बी के फॉर्मूले से इसको हम खोल रहे हैं। ए का स्क्वायर प्लस के साइन स्क्वायर थीटा माइनस के टू साइन थीटा हमारा यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, one minus sine square theta हमारा एज it is चल रहा है, is equal to four की मल्टीप्लिकेशन अंदर करेंगे तो फोर प्लस के four sine square theta minus के आठ साइन थीटा हमारा यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर। अब माइनस साइन स्क्वायर थीटा ये रहा और माइनस के आठ साइन थीटा ये रहा, सॉरी माइनस के फोर साइन स्क्वायर थीटा ये रहा। Clear. Four sine square theta जब इधर जाएगा तो क्या थ्री साइन स्क्वायर थीटा नहीं हो जाएगा? सर बिल्कुल हो जाएगा। तो इस साइन स्क्वायर थीटा को राइट साइड लेकर जाएंगे तो यहाँ पर हमारा थ्री साइन स्क्वायर थीटा बचेगा, three sine square theta. Clear. उसके बाद में हमारा यहाँ पर माइनस के आठ साइन थीटा, तो माइनस के आठ साइन थीटा हमारा ये रहा, ये वाला फोर बचा हुआ है तो हमने यहाँ पर प्लस के फोर लिख दिया और ये वाला माइनस बचा हुआ है, लेफ्ट राइट साइड लेकर आएंगे माइनस का हो जाएगा, ये रहा one. Clear, is equal to zero. अरे बात समझ आई या नहीं? सर बिल्कुल आ गई। तो three sine square theta minus के आठ sine theta plus four minus one is equal to zero, यानी इसको अगर हम सही तरीके सही तरीके से लिखें तो three sine square theta, three sine square theta minus के आठ साइन थीटा, आठ साइन थीटा, आठ साइन थीटा प्लस के three is equal to zero. अरे भाई यहाँ पर फिर गड़बड़ हो रही है क्या? मैंने आपसे क्या कहा, यहाँ पर दोबारा से दिक्कत हो गई है क्या? क्वेश्चन सॉल्यूशन क्यों नहीं हो रहा भाई, इसका सॉल्व क्यों नहीं हो पा रहा है? सही तो चल रहे हैं हम। One minus sine square theta is equal to four plus four sine square theta minus के आठ sine theta, five sine square theta minus के आठ sine theta, five sine theta आता लेकिन यहाँ पर कैसे हो गया? यहाँ पर फाइव साइन आएगा ना भाई, अरे हाँ बिल्कुल यहाँ पर फाइव आएगा ना, दिक्कत हो रही है। जैसे यहाँ पर माइनस का है, राइट साइड जाएगा प्लस का हो जाएगा, तो कोई बात नहीं, दिक्कत हो जाती है। यहाँ पर आपको बस कॉन्सेप्ट समझ आना चाहिए इसका, ठीक है। तो इस माइनस साइन स्क्वायर थीटा को राइट साइड लेकर जाएंगे और फोर साइन स्क्वायर थीटा ये रहा तो फाइव साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब बिल्कुल एग्जैक्ट है। अब हमारी इक्वेशंस आ गई है द्विघात समीकरण जिसको हम कहते हैं, क्या आ गई, आइए इसको देखते हैं।
Five sine square theta, five sine square theta minus के आठ साइन थीटा माइनस के आठ साइन थीटा प्लस के three is equal to zero. द्विघात समीकरण बन गई, यानी तीन पंजे पंद्रह के टुकड़े ऐसे करो प्लस करके आठ आवे। तो आइए करते हैं, तो पाँच तिया पंद्रह, ठीक है, तो five sine square theta minus के फाइव प्लस थ्री, ठीक है, एट साइन थीटा, नहीं नहीं आठ नहीं आएगा, साइन थीटा आएगा, साइन थीटा प्लस के three is equal to zero. Clear. Five sine square theta minus के इस साइन थीटा की मल्टीप्लिकेशन इस पूरे पोर्शन में जब हम करेंगे तो फाइव साइन थीटा माइनस के थ्री साइन थीटा प्लस के three is equal to zero हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर हम यहाँ देखें तो फाइव साइन स्क्वायर थीटा और फाइव साइन थीटा, यानी फाइव साइन थीटा यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या बचेगा, साइन थीटा माइनस वन हमारा यहाँ पर बच जाएगा। माइनस थ्री यहाँ से हम कॉमन लेंगे तो यहाँ पर हमारा माइनस थ्री जैसे ही कॉमन लेंगे तो साइन थीटा माइनस वन हमारा यहाँ पर बच जाएगा, ठीक है। Five sine theta, five sine theta minus three एक ब्रैकेट में ये आ गया और साइन थीटा माइनस वन ही आ गया, यानी इसके फैक्टर हमारे five sine theta minus one minus three और साइन थीटा माइनस वन आ चुके हैं। अगर हम यहाँ से इसका आइदर करें, आइदर करें तो आइए करते हैं five sine theta, five sine theta minus three is equal to zero, five sine theta is equal to three, ठीक है। इस फाइव को इस तीन के अपॉन में लेकर जाएंगे तो sine theta is equal to three upon five. इसी प्रकार यहाँ पर दूसरा हमारा जो फैक्टर था वो साइन थीटा माइनस वन था, तो sine theta minus one is equal to zero, sine theta is equal to one, यानी यहाँ पर हमारे दो फैक्टर आ चुके हैं, ठीक है। एक तो वन आ चुका है और एक हमारा आ चुका है यहाँ पर थ्री बाई फाइव। कौन से ऑप्शन में one comma three by by five आ रहा है, तो यहाँ पर option number D is the correct answer हो जाएगा। I hope दोस्तों थोड़ा सा इस कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, लेकिन मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन आपको एग्जैक्ट तरीके से समझ आ गया होगा। अगर ये क्वेश्चन समझ आया हो तो कमेंट में मुझे ज़रूर बताएंगे आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बहुत टाइम इसने क्वेश्चन ने भगा दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और देखते हैं। कोई बात नहीं दोस्तों, बस टाइम थोड़ा सा लगता है लेकिन क्वेश्चन समझ आना चाहिए आपके बस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो इस वाले क्वेश्चन में हमसे कहा गया है, Sec square theta is equal to two plus two tan theta, तो टेन थीटा का मान क्या होगा जबकि थीटा न्यून कोण हो, जबकि थीटा न्यून कोण हो। तो आइए इसको समझते हैं। तो tan square theta minus two tan theta minus one is equal to zero कैसे आया सर? अरे क्या हम इस सेक स्क्वायर थीटा को one one plus tan square theta लिख सकते हैं? वन प्लस, सर क्यों नहीं लिख सकते? Sec square theta is equal to one plus tan square theta होता है, ठीक है। अब two plus two tan theta यानी टू टेन थीटा को जब हम इसके पास लेकर आएंगे, इस वाले पोर्शन के पास, तो माइनस का हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस के टू टेन थीटा और ये वाला टू भी इसके पास लेकर आएंगे यानी लेफ्ट साइड में, तो माइनस का हो जाएगा, यानी minus two is equal to zero. Clear. अब यहाँ पर हम देखें तो एक द्विघात समीकरण बन चुकी है, tan square theta, tan square theta minus के टू टेन थीटा, ठीक है, माइनस वन, चूँकि प्लस वन और माइनस टू तो प्ल-, अ, हमारा माइनस वन बचेगा, ठीक है, minus one is equal to zero. अब ये एक द्विघात समीकरण बन चुकी है, तो इसके फैक्टर किस तरह करते हैं, B square minus four A C, यानी श्रीधराचार्य वाला फॉर्मूला इसमें लगेगा। तो कौन सा फॉर्मूला होता है, एक दफ़े मैं फॉर्मूला आपको लिख देता हूँ। X is equal to minus B plus minus root D upon two A, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। आइए इसको हम सॉल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पर, यहाँ पर इसका सॉल्यूशन अगर हम करें तो टेन थीटा, चूंकि यहाँ पर अब टेन है, एक्स नहीं है, यहाँ पर टेन है, तो tan theta is equal to minus B क्या है, बी क्या है यहाँ पर टू है, बी टेन थीटा का गुणांक बी है ना, माइनस टू है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी प्लस को लिखने की जरूरत नहीं है, तो टू हो जाएगा हमारा यहाँ पर, प्लस माइनस हमारा यहाँ पर रखा जाएगा, ठीक है। Root B square minus four A C, B क्या है हमारा, माइनस टू का स्क्वायर फोर आ जाएगा, ठीक है, बी स्क्वायर हो गया, minus four A C, minus four A C, minus four A का मान क्या है सर, टेन स्क्वायर का गुणांक हमारा वन है, तो यहाँ पर हमने वन लिख दिया। सी का मान यहाँ पर माइनस वन है, तो इंटू माइनस हमने वन यहाँ पर लिख दिया। Upon two A, two into A का मान वन है, यानी टेन स्क्वायर का गुणांक जो है उसका, यानी, अ, इसकी तुलना हम किससे कर रहे हैं, ए एक्स स्क्वायर प्लस के B x plus C is equal to zero, यानी ए बी सी के मान यहाँ से हम निकाल रहे हैं, ठीक है। हमने डायरेक्ट इसको करा है, मुझे लगता है कि ये वाला क्वेश्चन आपको इजीली समझ आ गया होगा। Two A B, sorry two A, तो टू इंटू वन यानी, अ, टू ही आ जाएगा, ठीक है। तो tan theta is equal to two plus minus root में आ जाएगा हमारा फोर प्लस फोर, चूँकि ये वाला माइनस इस वाले माइनस को क्या कर देगा, प्लस कर देगा, तो फोर प्लस फोर यानी एट हो जाएगा इस ब्रैकेट के अंदर। अपॉन में क्या आ जाएगा, अपॉन में हमारे यहाँ पर आ जाएगा, इसके अपॉन इधर करते हैं हम, टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसका फैक्टर अगर हम करें तो हमारा यहाँ पर रूट टू प्लस वन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Tan theta is equal to, tan theta is equal to two plus plus minus root eight upon two. Clear? Tan theta is equal to two plus इस एट को टू रूट टू लिख सकते हैं हम अपॉन टू। क्लियर? भाई एक दफ़े प्लस एक दफ़े माइनस मिलेंगे, माइनस में नहीं लेते प्लस में ही लेते हैं, ठीक है। तो हमने इसको प्लस में ले आया है, तो टेन थीटा is equal, दोस्तों आराम आराम से इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपके एग्जैक्ट तरीके से समझ आ जाए। अब टू यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, कॉमन ले लेंगे, तो टू हमने कॉमन लिया, one plus root two upon में टू, इस टू से ये टू कैंसिल, टेन थीटा का मान क्या आ गया वन प्लस रूट टू। कौन से ऑप्शन में वन प्लस रूट टू आ रहा है? Option number B is the correct answer हो जाएगा। Option number B is the correct. I hope दोस्तों ये क्वेश्चंस भी आपके समझ आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं और ये वाला क्वेश्चंस को देखते हैं। इस वाले क्वेश्चंस में क्या कहा गया है। इस वाले क्वेश्चंस यदि x plus x plus one upon x is equal to two cos theta, तब x cube plus one upon x cube का मान क्या होगा। इस क्वेश्चंस का मान हमें फाइंड करना है। किस तरह से हम इसका मान को फाइंड करेंगे आइए समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर x cube, x cube plus one upon x cube, clear, ठीक है जी, इज इक्वल टू, क्या इसका फॉर्मूला ये नहीं होता x plus one upon x का whole cube, x plus one upon x का होल क्यूब माइनस के three x minus one upon x, ठीक है, यही इसका फॉर्मूला होता है, sorry three a b, three a plus b होता है, ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। ये वाला फॉर्मूला आपका याद होगा। उसके बाद में हमने यहाँ पर क्या काम किया, यानी x plus x plus one upon x का मान क्या है, टू कॉस थीटा है, तो यहाँ पर is equal to two cos theta की पावर, टू कॉस थीटा की पावर तीन आ जाएगी हमारी यहाँ पर, ठीक है, minus three x plus one upon x का मान टू कॉस थीटा, तो टू कॉस थीटा हमने यहाँ पर रख दिया। अरे यहाँ तक क्लियर हुआ या नहीं हुआ? सर बिल्कुल हो गया है, ठीक है। इसको यहाँ से अगर हम देखें तो दो की पावर तीन कितना होता है सर, आठ होता है। कॉस क्यूब थीटा माइनस के तीन दूनी छः यानी three two the six, six cos theta, ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। यहाँ से दो अगर हम कॉमन ले तो टू हमने कॉमन ले लिया, तो फोर कॉस क्यूब, यहाँ से हम यहाँ से हमने टू कॉमन लिया तो four cos cube theta minus के three cos theta, four cos cube theta minus three cos theta. क्या ये कॉस थ्री थीटा का फॉर्मूला नहीं होता? ज़रा दिल पे हाथ रख के बताओ, कॉस थ्री थीटा का फॉर्मूला होता या नहीं होता? तो बिल्कुल होता है जी। Two cos three theta, cos two cos three theta कौन से ऑप्शन में आ रहा है? तो यहाँ पर अगर हम देखें cos three theta, option number D is the correct answer. 2006 में क्वेश्चन पूछा गया है, 2022 के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ये वाला क्वेश्चन को देखते हैं। इस क्वेश्चन में कहा गया है कि root one plus cos theta upon one minus cos theta का सरलतम मान क्या होगा। किस तरह से सॉल्व करना है, वेरी इजी है, आइए इसको सॉल्यूशन करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम इसको देखें, इसको एग्जैक्ट तरीके से सॉल्यूशन करेंगे इसका, तो हमने यहाँ पर root one plus cos theta upon one minus cos theta, ठीक है, इसके हमने उल्टे निशान से इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी जो वन माइनस कॉस थीटा है इसके उल्टे निशान से मल्टीप्लाई करेंगे। आइए करते हैं, इस ब्रैकेट के अंदर ही, इस ब्रैकेट के अंदर ही करते हैं, या ऐसे करते हैं into one plus cos theta, one plus cos theta upon one minus cos, one plus cos theta, ठीक है, one plus cos theta upon one plus cos theta, ठीक है। यहाँ तक आपके बिल्कुल कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब वन प्लस कॉस थीटा यहाँ पर भी है, वन प्लस कॉस थीटा यहाँ पर भी है। अरे कितना इजी क्वेश्चन है भाई ये। तो यहाँ पर वन प्लस कॉस थीटा हमारा आ जाएगा, अपॉन में one minus one minus cos square theta हमारा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि वन माइनस कॉस थीटा और one plus cos theta one minus cos square theta हो जाएगा। I hope दोस्तों ये वाला भी क्वेश्चन समझ आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। बस इसमें कुछ नहीं करना, one minus cos square theta क्या साइन स्क्वायर थीटा नहीं होता? सर बिल्कुल होता है। तो यहाँ पर हमारा वन प्लस कॉस थीटा ये रहा और अपॉन में साइन स्क्वायर थीटा क्या हो गया, साइन, सॉरी साइन स्क्वायर कैसे हो जाएगा भाई? अरे रूट तो चल रहा है ना हमारा, इस रूट के अंदर ही तो है, इस रूट से ये कैंसिल, ठीक है। तो one plus cos theta upon sine theta, ठीक है। इसको सॉल्यूशन करेंगे तो यहाँ से हमारा क्या आ जाएगा, अब इसको अलग-अलग करके लिखेंगे, one plus cos theta upon sine theta, ठीक है, is equal to one upon sine theta plus के cos theta upon sine theta, ठीक है। अब one upon sine theta cos theta होता है, प्लस के cos theta upon sine theta cot theta होता है। कौन से ऑप्शन में आ रहा है? अगर हम यहाँ पर देखें तो option number option number C is the correct answer हो जाएगा। I hope दोस्तों ये क्वेश्चंस भी समझ आ गया होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। तो दोस्तों आज के ये सारे क्वेश्चंस बिल्कुल एग्जैक्ट तरीके से अगर समझ आए हों तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर नहीं आए हों तो आप मुझसे पूछ सकते हैं triple nine seven five seven four three nine six. दोस्तों किसी भी हाल में आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करा कर रहूँगा, फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो God bless you students, love you and take care.